हेलो बच्चों, ये आ, मैं जो वीडियो बना रहा हूँ ये सारे अपने AviralClasses के स्टूडेंट्स के लिए है और ख़ासतौर पे अभी ये Dehradun के लिए है। इसमें हमने क्या किया है कि हमारे पास जितने भी स्टूडेंट्स हैं, आप सबको पता है कि कुछ बच्चे फर्स्ट टाइम ड्रॉप कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो सेकेंड टाइम ड्रॉप कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जिनका स्कोर बहुत अच्छा आया 582, 580, 565, जिन्होंने इस साल एडमिशन नहीं लिया, कुछ तो इन्होंने MBBS मिल रहा था वो भी छोड़ दिए हैं to get the better one. तो एक पूल ऑफ द स्टूडेंट्स हैं, those who are you know almost they were selected, इधर सेलेक्टेड और about to select, you know दो तीन नंबर इधर उधर था उनका। तो ऐसे बच्चे एक पूरा पूरा का पूरा पूल है 10-15 बच्चों का। और भी ऐसे बच्चे हैं जो हमारे यहाँ ही लास्ट ईयर पढ़ाई किए थे, इस साल वो रिपीट करेंगे, कर रहे हैं, I am sorry. तो उन बच्चों का जो प्रिपरेशन लेवल है वो अभी एक लेवल पे ऑलरेडी है। कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ट्वेल्थ के साथ कोई कंपटीशन तैयारी नहीं किया था और वो फर्स्ट टाइम कॉम्पिटेटिव स्टडी कर रहे हैं, इससे पहले सिर्फ उन्होंने बोर्ड की बोर्ड की स्टडी की थी। और कुछ बच्चे ऐसे हैं कि जो थोड़ा बहुत देखे थे बट वो मिड लेवल पे स्कोर किया उन्होंने और इस साल वो इसको इंप्रूव करने के लिए आए हैं। सबका एक कॉमन गोल है to get into NEET 2022। अब क्या होगा, सबका ट्रीटमेंट अलग-अलग होना चाहिए। जिस बच्चे को जीरो से स्टार्ट करना है उसको बहुत ही बेसिक बेसिक लेवल क्वेश्चन से ऊपर उठाना चाहिए आइडियली। जिस बच्चे की तैयारी 550, 580, 582 ऑलरेडी आ चुके हैं, उसको टारगेट, वो बच्चा नेचुरली टारगेट कर रहा होगा 690, 700, 710। तो उसकी जो प्रैक्टिस होनी थोड़ी डिफरेंट तरीके से होनी चाहिए। एम सबका 720 है लेकिन अप्रोच सबका डिफरेंट होना चाहिए, what I believe. और हमने पास्ट में ऐसे किए भी हैं। तो अभी मैं कुछ बच्चों के रिक्वेस्ट से भी और looking into the you know to एक इंप्रूवमेंट भी उनमें लाने के लिए तेजी से, तो हमने एक रैंक बूस्टर बैच प्लान किया है और जिसमें uh, जो 550 प्लस स्कोरर हैं उनकी तो डायरेक्ट एंट्री होगी, uh, जो 500 प्लस स्कोरर हैं उनकी भी डायरेक्ट एंट्री करेंगे, लेकिन उससे नीचे वाले जो बच्चे हैं वो अगर अपनी प्लानिंग अच्छे से कर सके, वो अगर अपनी प्लानिंग ढंग से कर सकते हैं, तो उन बच्चों के लिए भी मैं एक अपॉर्चुनिटी दे रहा हूं। इस बैच का जो मैक्सिमम साइज होगा वो it can go up to 25, although we have planned it make to make it 20 only, but it can go up to 25. There will be no online system in this batch. It will be a complete offline batch. Absolutely there is no online testing, completely offline होगा। There is no online testing. जब मेन एग्जाम में ऑनलाइन नहीं होना तो यहां क्यों ऑनलाइन करें। तो ये दो बातें हैं इसमें। इसके लिए एक हमने एक टेस्ट रखा है अपने स्टूडेंट के लिए।
अब उस टेस्ट में सारे बच्चे अपीयर कर सकते हैं और उस टेस्ट के मार्क्स के बेसिस पे उन बच्चों को बैच अलॉट कर देंगे वो वाला टॉप जो मेरिट में आएगा। और एक ही टेस्ट है, there is no other test. इसके लिए और कोई एक्सक्यूज भी मैं नहीं लूंगा, कोई भी रीजन आ जाए, हो सकता है जेन्युइन रीजन आ जाए, बट फिर भी आपको पता है NEET जेन्युइन रीजन की वजह से भी किसी का छूट जाए तो दोबारा उसको चांस तो देता नहीं। तो इसका सिलेबस जो है वो बायो में फर्स्ट फोर यूनिट्स है इलेवन क्लास की एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग। अगर आप चैप्टर पूछोगे तो चैप्टर भी नीचे लिखवा दूंगा मैं। First four units of NCERT. उसके बाद फिजिक्स में ये है यूनिट्स एंड मेजरमेंट को छोड़ के kinematics, laws of motion, work energy and power, rotation, यानी चार चैप्टर, ये मेजर चार चैप्टर। और केमिस्ट्री में यह है solid state, solution, DNF block, structure of atom. तो ये है सिलेबस। तीन घंटे का टेस्ट पूछा जाएगा आपसे, ऑफलाइन टेस्ट होगा। और ये टेस्ट होगा कब? ये टेस्ट होगा एग्जैक्टली, तो दो तीन दिन पहले भी मैं बता दूंगा। अभी फिफ्टींथ ऑफ मार्च को ये टेस्ट होगा। फिफ्टींथ मार्च को टेस्ट होने के बाद जो बैच बनेंगे वो होली के बाद होगा। आपको पता है होली फ्राइडे है परहैप्स, तो जो उसके बाद वाला मंडे होगा तब से ये बैच स्टार्ट होगा। तो पूरा का पूरा शेड्यूल इसका ऐसा रहेगा कि नॉर्मल क्लास तो चलेंगी चलेंगी, इस बैच में टेस्टिंग और डिस्कशन थोड़ा ज्यादा होगा, यानी PYQ discussion, testing and test का फिर डिस्कशन, इस पे ज्यादा जोर होगा। जो ओवरऑल इन बच्चों को कोई ऑनलाइन ट्रीटमेंट, जैसे हमारे यहाँ बैचेस का ऑनलाइन रिले भी होता है, ऑनलाइन ब्रॉडकास्टिंग भी होती है, और फिर हम उनको वीडियो भी शेयर करते थे अगर वो बच्चे एब्सेंट होते थे, लेकिन अब वो तो हमने बंद कर दिया है। ऑफलाइन आप लोग आना शुरू कर दो, अदरवाइज मैं आपको बता रहा हूं आपका सिलेक्शन बहुत ज्यादा इफेक्ट होने वाला है। ऑनलाइन स्टडी से आधे से ज्यादा एनर्जी वेस्ट होती है, केवल हम कहने के लिए पढ़ते हैं। मैं ये ऑन कैमरा बता रहा हूं। ऑनलाइन वाली चीज तभी पॉसिबल होती है जब किसी के मॉनिटरिंग में आप कर रहे हो, कि आपके पेरेंट्स आपके सर पे खड़े हो, आपके आसपास गैजेट्स ना हो, तो हो सकता है ये काम कर जाए, या फिर आप बहुत ज्यादा हाईली सेल्फ मोटिवेटेड हो तो। तो मेरी सभी स्टूडेंट से गुजारिश है इस टेस्ट के लिए प्रिपेयर करो। दिस, इस टेस्ट का सिलेबस आपको बता दिया गया है। हमारे यहाँ अभी कल जो टेस्ट है, परसों जो टेस्ट है संडे वाला, उसके बाद सीधे ये टेस्ट होगा, यानी बीच में कोई टेस्ट नहीं है, तो आपको कोई और चीज तैयार करने की जरूरत नहीं है। कॉमन टेस्ट है फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी का, इसमें परफॉर्म करो। परफॉर्म करने के बाद आपको वो बैच दे दिया जाएगा, और जो उसमें लेट ज्वाइनर्स होंगे जैसे कुछ बच्चे उसमें target JEE, target NEET fourth के होंगे, कुछ targetNEET 1 के होंगे, कुछ targetNEET 2 के होंगे, कुछ बल्ली वाला ब्रांच से होंगे। तो जहां भी अगर उनका लेट बैच स्टार्ट हुआ तो नेचुरली उनके कुछ टॉपिक छूटे होंगे, तो वो टॉपिक हम बाद में कैसे कराएंगे वो आपसे ही डिस्कस कर लेंगे। अच्छा, इसमें कई बच्चे ये भी बोलेंगे कि सर हम तो लेट ज्वाइन किए, हमने सॉलिड स्टेट पढ़ा ही नहीं, हमने Work Energ पढ़ा ही नहीं, हम तो सीधे रोटेशन के टाइम ज्वाइन किए हैं। तो आप लोग जो लेट ज्वाइनर्स हो वो ऑलरेडी ऐसे स्कोरर हो कि जिनको डाउट था कि उनका सिलेक्शन हो सकता है, they were waiting for their counselling. तो नेचुरली उनका लेवल अभी से ला-, लास्ट ईयर ठीक ठाक था, उन्होंने उसको प्रिपेयर कर रखा है। फिर भी आपको मैं अगला, आज फोर्थ है, आपको अगला सात आठ दस दिन का टाइम है पूरा का पूरा, आप प्रिपेयर कर लो। और ऐसा मैंडेटरी भी नहीं है कि अगर आपने टेस्ट में बुरा परफॉर्म किया तो आपको ऐसा नहीं है कि 582 लाए हो तो मैं ले ही लूंगा। अगर आपने 582 लास्ट ईयर स्कोर किया था, 580 आपने स्कोर किया था, 555 आपने स्कोर किया था, तो इस टेस्ट में भी एक रिस्पेक्टेड मार्क्स तो आपको लाना ही लाना है। तो it's was all about the planning. इसमें जो बाहर के स्टूडेंट्स हैं उनके लिए ये ओपन नहीं है। ऑल्दो अगर उनका बीच में एडमिशन होता है और मार्क्स अच्छा लाते हैं, वो पहले से लाए हुए हैं, तो सोचा जा सकता है। So all the very best, thank you very much.